नमस्कार स्टूडेंट्स, आज surds एंड जो करनी हम पढ़ा रहे थे, घातांक और करनी, उसकी आज की दूसरी क्लास हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, क्योंकि कल की क्लास तो भागवत कथा की वजह से जल्दी से फिनिश करनी पड़ी थी, पांच क्वेश्चन ही हुए थे। तो चलिए आज आगे के जितने भी क्वेश्चन हो पाएंगे, अगले पैंतीस मिनट हम आपसे जुड़ रहे हैं, तो जितने भी क्वेश्चंस आपके साथ हो पाएंगे वो करेंगे। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं और मैं स्वागत करता हूं आपका अरविंद कुमार नोइया Stunner Classes में। और देखिए ये जो क्वेश्चन सीरीज़ हम चला रहे हैं, केवल वही क्वेश्चन सीरीज़ हम चला रहे हैं कि जो वेरियस एग्जाम में पूछे गए हैं या जिन पर बच्चा बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होता है और अलग अलग तरह से मेथड लगाता है। और मेरा मानना ये होता है कि जब वो अलग अलग तरीके से मेथड यूज कर रहा होता है तो वो कहीं ना कहीं फंस जाता है और क्वेश्चन जैसे होने चाहिए पेपर में वो नहीं हो पाते हैं। तो आप मेरे साथ जुड़िए, जो आपको प्रॉब्लम होती है क्वेश्चंस में उन प्रॉब्लम्स को मैं जानता हूं और मैं उनको दूर करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि मोस्टली टीचर केवल आपको इम्प्रेस करने के लिए ट्रिक्स पढ़ा रहे होते हैं, जबकि मैं आपके एग्जाम के लिए आपको तैयार कर रहा हूं। तो चलिए पांचवा क्ला क्वेश्चन जैसे कि हमने होल्ड पे डाला हुआ था, तो अभी भी होल्ड पे ही रखेंगे, क्योंकि अभी हमने कल उसमें से कुछ नहीं बता पाए थे। और पाँच छः क्वेश्चन हो, हो चुके थे, छठा पांचवा होल्ड पर है। अब सातवां क्वेश्चन देखिए, सातवें क्वेश्चन को सीखने के बाद, सातवें आठवें क्वेश्चन को सीखने के बाद तब आप जाएंगे। ये कंसेप्ट क्या है आप देख रहे होंगे कि root twelve minus root one four zero का मान आपको बताना है। मतलब आपको एक तरीके से क्वेश्चन ऐसे भी लिखा आ सकता है कि ट्वेल्व माइनस एक सौ चालीस का वर्गमूल बताइए। क्या बताइए? वर्गमूल। मतलब ये कंसेप्ट कौन सा आएगा? वर्गमूल कंसेप्ट। अब देखिए इस कंसेप्ट को ना आपको समझना है, कैसे समझना है वो समझिए। देखो जब आप इसका वर्गमूल निकाल रहे हो तो आप इस रूट वाली संख्या पर विचार करिए, twelve minus one four zero. अगर आप रूट के अंदर उसको डिवाइड कर रहे हैं तो रूट के अंदर अगर टोटल संख्या रूट के अंदर है तो चार से भाग करिए। कितने से भाग करना है? चार से। तो चार से भाग करूँ तो चार तिया बारह और दो बचा चार पंजे बीस, पैंतीस बचा आपको। और पैंतीस के ऐसे फैक्टर करिए कि बारह आ जाए, जुड़ के आना चाहिए। कैसे आना चाहिए? जुड़ के। तो जुड़ के करें तो कितने? पाँच और सात हो जाएंगे। पाँच और कितना? सात हो जाएगा। पैंतीस के जो अगर हम फैक्टर करें, जो जुड़ के बारह बनाए तो वो पाँच और सात होंगे। अब आपको बस क्वेश्चन हो गए, तो क्या करना है, अब जो आपके फैक्टर हुए हैं, जो बारह बना रहे हो, उनको रूट के साथ लिख दीजिए, रूट के साथ। और साइन की बात आएगी तो जो साइन यहाँ है वही साइन इनके बीच में आएगा। अगर यहाँ साइन प्लस का होता तो प्लस का आता, यहाँ साइन माइनस का है तो माइनस का आया है, समझे? अगर यहाँ साइन प्लस का होता <coughs> तो प्लस आता और माइनस का है तो माइनस। तो कई बार हम आगे प्लस माइनस लगा देते हैं। कंसेप्ट ये होता है कि बड़ी संख्या को पहले लिखेंगे, छोटी संख्या को बाद में लिखेंगे। तो आंसर कौन सा मैच कर रहा है, क्वेश्चन आंसर नंबर बी आपका मैच कर रहा है। तो बड़ा सिंपल हो रहा है, लेकिन आपको वो सिंपल समझना पड़ेगा। देखिए अभी मैंने कहा कि संख्या अगर रूट के अंदर है, ये ए है, तो रूट के अंदर से चार से भाग लगाना है। कितने से? चार से। अगर कोई संख्या इस फॉर्मेट में है कि ए बाहर है और रूट में कोई बी संख्या है, तो हम बाहर वाली को दो से भाग लगाएंगे। भाई दो को अंदर ले गया था वही तो चार था, तो बाहर वाली को दो दो से भाग लगाएंगे, और दो से भाग लगाने के बाद जो बचेगा उसको अंदर ले जाएंगे, जो बचेगा उसको अंदर ले जाएंगे। या एक तरीका आप ऐसे कह सकते हैं कि भाई जो संख्या है उसको अंदर ले जाइए पहले और चार से भाग लगा लीजिए। तो ये तुम पर डिपेंड करेगा कि तुम किस तरीके से सोच पा रहे हो, किस तरीके से आप सोच पा रहे हो। अगर आप बाहर की संख्या को अंदर ले जाकर करना चाहते हैं तो आप कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा समझिए, root ten plus root eight four. तो अब मुझे क्या है, एट फोर को मुझसे कितने से भाग लगाना है, मुझे कितने से, चार से। ये है क्योंकि रूट के अंदर है, भाई रूट के अंदर एट फोर है तो मुझे किससे भाग लगाना है, चार से। चार से भाग लगाऊं तो कितने, इक्कीस बार। और इक्कीस के कैसे फैक्टर करने हैं कि दस आ जाए, सामने वाली संख्या कितनी है, दस। तो इक्कीस के ऐसे फैक्टर जो दस आ जाए वो कितना होगा, सात और तीन। तो मैं इसको लिखूंगा रूट सेवन और रूट तीन, इन दोनों के बीच में साइन कौन सा आएगा, यहाँ अगर प्लस है तो प्लस साइन और माइनस है तो माइनस साइन। कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, कौन से ऑप्शन से मैच कर रहा है, ए ऑप्शन से मैच कर रहा है, समझे ना। यानी रूट के अंदर वाली संख्या को किस में ले भाग लगाना है, रूट के अंदर वाली संख्या में। कितने से लगाना है, चार से लगाना है। और जैसे ही चार से भाग लगाओ, जो भी बचे उसके ऐसे फैक्टर करने जो सामने वाली संख्या है वो प्लस करके बननी चाहिए, और उन्हीं दोनों पर हम क्या डाल देते हैं, रूट डाल देते हैं। और जो अगर उनके बीच में प्लस साइन है तो प्लस आएगा और माइनस साइन है तो माइनस आएगा। तो आप सिंपल सा सीख गए होंगे। चलिए ये बताइए, करिए ज़रा इसको। अब देखिए एक तरीका मैंने बताया कि रूट से बाहर अंदर ले जाइए। आपकी जो संख्या है वो है five plus two root six, तो इस टू को अंदर ले जाइए। टू को अंदर ले जाऊं तो फोर में जाएगा, टू टू जा फोर और डिवाइडेड बाई सिक्स, और डिवाइड किससे करूंगा, फोर से। कितना बचा, रूट के अंदर बचा सिक्स, और सिक्स के कैसे फैक्टर करने हैं कि पाँच आ जाए। कैसे करके करने, प्लस करके। कैसे करके करने, प्लस करके। तो प्लस करके पाँच आना चाहिए, तो प्लस करके पाँच आएगा तो कितना लिखेंगे इसको, तीन और दो गुना करके छः बनना चाहिए। गुना करके कितना बनना चाहिए, छः, और जोड़ करके कितना बनना चाहिए, पाँच। तो देख लीजिए, तो अब इनको ही मैं किससे, रूट से एक्सप्रेस कर दूंगा। साइन कैसा है मेरा, प्लस है, तो मैं बीच में क्या लाऊंगा, प्लस लाऊंगा।
अगर माइनस होता साइन तो मैं बीच में माइनस साइन होता तो मैं क्या लाता, माइनस साइन ला रहा होता, प्लस है तो मैं प्लस ला रहा हूँ। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, बी ऑप्शन। अब आप समझ गए होंगे, या तो आप दो से बाहर भाग लगा लीजिए, बाद में जो बचेगी उसे अंदर ले जाना होगा, या जो बाहर है उसको टोटल अंदर ले जाइए, फिर चार से भाग लगा लीजिए। जैसे भी आपका मन हो ऐसे आप करिए। देखिए ये क्वेश्चन, आप इस तरीके से जब क्वेश्चन आता है तो आप कई बार बहुत कंफ्यूज होते हैं कि भाई करना क्या है, तो वो समझिए ज़रा। अभी देखिए इसको अब मैं यहीं से यहीं कर लेता हूँ, दो को अंदर ले गए तो चार में गया, अभी तो पीछे किया है, दो को अंदर ले गए तो चार, चार से चार कट गया, छः बचा, छः के फैक्टर तीन और दो हुए, तो मेरा पहला वाला जो मिला मुझे root three plus root two मिला, माइनस, और ये भी इतना ही मिलेगा root three plus root two. अब क्योंकि ये root five plus two root six के मैंने क्या कर दिए, वर्गमूल निकाल लिया, क्योंकि अंडर रूट खत्म किया है अभी। और इसको जब नीचे से ऊपर ले जाएंगे तो कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करते हैं, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई। अब आप क्या इतना ही मल्टीप्लाई करेंगे क्या, कॉन्जुगेट से ऐसे ही मल्टीप्लाई करेंगे क्या? नहीं, ऐसे कुछ करना ही नहीं है। क्या करना है वो समझिए ज़रा। अब मेरा जो आया था मैं अब इसको नहीं करता हूँ, मुझे नहीं आती है गुना गुना, आप कैसे करेंगे वो समझिए। Root three plus root two, minus sign है, माइनस साइन, ब्रैकेट स्टार्ट करिए। इसके कॉन्जुगेट को ऊपर ले जाइए, कॉन्जुगेट मतलब एक साइन को चेंज करके, एक प्लस को चाहे पहले वाले को कर दो चाहे दूसरे वाले को, तो हमारा धर्म ये बनता है कि हम दूसरे वाले को ही करेंगे। नीचे दोनों का डिफरेंस लिखना है, तीन में से दो घटे तो एक, नीचे हमेशा क्या लिखना है, डिफरेंस, और डिफरेंस एक है तो मैं उसको एक लिख दूंगा। समझे? जो भी यहाँ दिया हो उसके अपोजिट साइन को ऊपर ले जाइए, प्लस दिया है तो प्लस को ले जाइए, माइनस को ले जाइए, माइनस दिया है तो प्लस को ले जाइए। क्लियर है? समझो जरा, समझो समझो। अगर प्लस है तो ऊपर ले जाइए माइनस के साथ, माइनस है तो ऊपर ले जाइए प्लस, और ये वाला ये देखना है प्लस माइनस, ये ये नहीं, ये तो सर ठीक है। और फिर इन दोनों का क्या लिखना है, इन दोनों का क्या लिखना है, डिफरेंस। तीन में से दो घटेंगे तो कितना आ जाएगा, एक। अब कर दीजिए ज़रा इसको और एक्सप्रेस करेंगे, root three plus root two minus root three और माइनस माइनस प्लस के रूट टू, इससे ये कैंसिल, रूट टू और रूट टू एक जैसे हैं, एक इसका एक इसका, तो दोनों जुड़ जाएंगे, कितने हो जाएंगे, टू रूट टू। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, two root two, option number B is correct. तो समझ पाए कॉन्जुगेट को कैसे चेंज करते हैं, कॉन्जुगेट को कैसे चेंज करते हैं वो आप समझे। जैसे मान के चलो कोई मैं और चीज़ें ले लेता हूँ, आपको कॉन्जुगेट का सिखाता हूँ। One over root five minus root three है, One over root five minus root three है, तो इसको क्या करना है जरा भाई, मैंने कहा अपोजिट साइन को ले जाइए, root five plus root three, minus को किस में ले गए, प्लस में, और नीचे क्या लिखा जाना है, दोनों का डिफरेंस टू। तो इसका जब हम सरलीकरण करेंगे तो आपको आएगा root five plus root three divided by two. कुछ नहीं करना, मान के चलो ये आ जाए कल को, आप देखो आप चेंज करो, root seven plus root three, तो आप क्या लिखेंगे इसके बराबर, root seven minus root three divided by दोनों का डिफरेंस कितना, सेवन में से थ्री घटे तो फोर, कितना, सेवन में से थ्री घटे तो फोर। नीचे हमेशा डिफरेंस लेना है, नीचे हमेशा क्या लेना है, डिफरेंस। और देखिए रूट में लेना है, टू प्लस रूट थ्री होता, suppose that one over two plus root three, तो किसको क्या करते हैं, टू माइनस के रूट थ्री। और आप सोच रहे होंगे नीचे डिफरेंस, ये रूट में चार है, चार में से तीन घटे तो एक, प्लस माइनस का भी ध्यान रखिए, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें कर देनी है, कर पाएंगे। One over two plus root three को अगर हम चेंज करेंगे तो टू माइनस के रूट थ्री बन जाएगा, डिवाइडेड बाई वन बन जाएगा। नीचे हमेशा क्या लाना है, डिफरेंस लाना है। सीख पा रहे होंगे। चलिए क्वेश्चन लेते हैं और आगे। ये देखिए, यदि x बराबर three plus two root two है, x बराबर three plus two root two है, तो रूट एक्स माइनस वन बटे रूट एक्स। अच्छा, एक्चुअल में वो रूट एक्स नहीं पूछ रहा है, वो पूछ रहा है three plus two root two का वर्गमूल। रूट एक्स का मतलब क्या हुआ, रूट एक्स का मतलब हुआ भाई एक्स की वैल्यू रख दो इसमें, तो three plus two root two. अब आप ये करते हुए आए हैं, ये करते हुए आए हैं, किससे, दो से भाग लगा दीजिए तो कट गया दो, क्योंकि अंदर ले जाकर भी चार करेंगे, चार से चार कट जाएगा, दो बचा। दो के कैसे फैक्टर करने हैं, जो तीन बन जाए, दो के कैसे फैक्टर करने हैं, जो तीन बन जाए, तो दो और एक तीन। तो अब अगर तीन को मैं इसको लिखना चाहूँगा तो मैं रूट टू और रूट वन लिखूंगा, और साइन कैसा है, प्लस है तो प्लस लिखूंगा। रूट वन का कितना होता है, रूट वन का कितना होता है, वन का वन। तो ये रूट एक्स बराबर क्या मिल गया मुझे, रूट टू प्लस वन मिल गया, रूट टू प्लस वन मिल गया। अब इसको इसमें रख दीजिए, तो रूट टू प्लस वन, ठीक है, minus one over root two plus one, clear है। अब इसका क्या करना है भाई, अब इसका क्या करना है, देखो जरा, इसका करना है root two plus one conjugate, root two क्या करते हैं, प्लस का माइनस और नीचे दोनों का डिफरेंस, दोनों का डिफरेंस दो में से एक घटेगा तो कितना, एक। डिफरेंस तो कोई बड़ी बात है ही नहीं, कर दीजिए आगे। अच्छा ये अलग अलग है, अलग अलग है, अलग अलग, रूट टू प्लस वन है ना, ये रूट टू प्लस वन, तो रूट टू प्लस वन इसको करेंगे तो माइनस के रूट टू और माइनस माइनस प्लस के वन, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल और वन और वन टू, कितना आंसर आ रहा है two. Option number B is correct. तो अजम्पशन नहीं लगानी है आज के बाद, और रूट देखकर घबराना भी नहीं है।
ना तो अजम्पशन आपको यूज करना है, ना अजम्पशन देखकर रूट देखकर घबराना है, ना अजम्पशन यूज करना है। इस बात का आप ध्यान रखिए। सिंपल सी बात है, आप इतना समझिए कि बस आप इस कंसेप्ट को समझ लीजिए कि या तो रूट में ले जाकर चार से डिवाइड करना है, या तो रूट में ले जाकर चार से डिवाइड करना है, या बाहर दो से डिवाइड करना है। दो से डिवाइड के बाद जो बचेगा उसे अंदर ले जाना पड़ेगा रूट में, और स्क्वायर में जाएगा वो अंदर, ठीक है ना। चलो जरा देखो एक आध और क्वेश्चन कर लेते हैं इस तरह का। देखो ये देखिए, ये ये क्वेश्चन आपके सभी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर देगा। जैसे मेरा पहला है thirty plus twelve root six, इसको मुझे सरल करना है, तो मैं क्या करूँगा, दो से क्या करूँगा, दो से भाग लगाऊंगा। दो से भाग लगाइए, देखिए जरा, दो से मैंने भाग लगाया तो ये छः बचा, छः को अंदर ले गए छत्तीस, और छत्तीस की छः में गुना कर दो सौ सोलह, ठीक है, दो सौ सोलह रूट। अब इसके ऐसे फैक्टर करने के प्लस करके तीस आना चाहिए, प्लस करके तीस आना चाहिए। तो देखो जरा, छः गुना छः गुना छः ये बना। अब मैं इसको क्या कर सकता हूँ, छः गुना एक, छः को तोड़ लेता हूँ, तीन गुना दो गुना छः, तो छः तीन अठारह और छः दूनी बारह, अट्ठारह और बारह को अगर मैं ऐड करूँगा तो वो क्या बना रहे होंगे, अट्ठारह और बारह को जब मैं ऐड करूँगा तो वो तीस बना रहे होंगे, समझे भाई। देखिए जब इस छः को अंदर ले जाएंगे तो ये बना रूट छत्तीस गुना छः, और इसको आप लिखे ही मत, छत्तीस को छः गुना छः में तोड़ लिया और एक छः छः आपके पास है, समझे। और उन छः को भी मैंने ब्रेक कर लिया क्योंकि मुझे जोड़ के बनाना है। अगर मुझे घटा के बनाना होता तो छत्तीस माइनस छः बना देता, तीस बन जाता। मुझे कंसेप्ट क्या है, मेरा कंसेप्ट ये है कि जोड़ के बनाना है। तो क्या बना देखो, पहला का बन गया अट्ठारह और प्लस है तो प्लस के प्लस रूट बारह, पहला सॉल्व हो गया आपका ये। अब दूसरे को सॉल्व करो, करो जरा दूसरे को सॉल्व, मैं इसको हटा देता हूँ। इसमें टू से डिवाइड करिए, टू से डिवाइड करेंगे तो ये तो कैंसिल आउट, थ्री, थ्री को क्या लिख सकते हैं, थ्री और वन, थ्री को क्या लिख सकते हैं, थ्री और वन, तो थ्री और वन तो डायरेक्ट आ जाएगा माइनस के साथ, माइनस के रूट थ्री, ठीक है, और कैसा साइन है बीच में, प्लस, प्लस के रूट वन, क्लियर है। अभी बेसिक लिख रहे हैं, तीन के ऐसे फैक्टर करें जो चार आ जाएंगे, तो तीन प्लस एक बना, तीन को मैंने रूट तीन रूट वन, बीच में साइन प्लस का, बाहर माइनस है तो ब्रैकेट के साथ मैं अप्लाई करूंगा। ब्रैकेट अवश्य लगाइए वरना आप प्लस माइनस की गलती कर जाएंगे, और प्लस माइनस की गलती होते ही आंसर दूसरा आ जाएगा। अब देखिए अगले में देखिए, इसको मैंने बाहर दो से भाग लगाया तो कितने बचा, तीन, तीन को अंदर ले गया तो तीन तीन नौ, तो मुझे मिला नौ गुना दो, नौ गुना दो, भाई तीन का अंदर जाएंगे तीन तीन नौ, नौ गुना दो, नौ गुना दो मतलब अट्ठारह, अट्ठारह के ऐसे फैक्टर करने को उन्नीस आ जाए, तो भाई क्या होंगे, अट्ठारह और एक, यही तो फैक्टर होंगे।
अट्ठारह और एक, और माइनस का साइन बाहर है तो लगा दीजिए रूट अट्ठारह और रूट वन, और इनके बीच में साइन कैसा होगा, माइनस का, क्योंकि अंदर माइनस है, माइनस है तो अंदर माइनस लगा रहे हैं, और प्लस होता तो प्लस लगा रहा होता, सबका हो गया। तो अब आप समझे होंगे कि अगर मुझे बाहर डिवाइड करना है तो मैं बाहर दो से डिवाइड करूंगा, मुझे अंदर डिवाइड करना है तो मैं चार से डिवाइड करूंगा। अगर बाहर कोई संख्या बच जाती है तो मुझे उसको अंदर ले जाना है, स्क्वायर में जाएगी अंदर, उसके फैक्टर करके फिर बाहर वाली प्लस करके लाना है। ये काम आप करिए। चलिए ज़रा आगे, अगला लाइन अट्ठारह plus root twelve minus root तीन माइनस के रूट वन मतलब वन, अट्ठारह का माइनस के रूट अट्ठारह और माइनस माइनस प्लस के वन, रूट वन की वैल्यू कितनी होती है वन, और माइनस माइनस बाहर से प्लस। अब देखो समझे ना, एक बार से देख लीजिए, सब क्लियर है ना। तो माइनस जहाँ है वहाँ माइनस कर दिया, जहाँ प्लस है वहाँ प्लस हो गया। वन से वन कैंसिल, एटीन से एटीन कैंसिल, बचा कितना है ट्वेल्व, रूट ट्वेल्व माइनस के रूट थ्री बचा। अब ट्वेल्व को मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं ट्वेल्व को लिख सकता हूँ फोर मल्टीप्लाई थ्री माइनस के रूट थ्री, क्योंकि जब तक एक जैसे नहीं होंगे घटेंगे जुड़ेंगे कुछ नहीं। फोर का कितना बाहर टू, अंदर कितना रह गया root three minus root three. दो रूट थ्री में से अकेला रूट थ्री घट गया तो कितना बचा भाई, दो में से एक बचा तो एक ही तो बचा, केवल क्या बचा root three. Option number D, option number D आपका करेक्ट हो गया है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो गया है। तो अब आप सीख चुके हैं। अब जो क्वेश्चन होल्ड पे था पांचवा, पहले उसको कर लेते हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ने से पहले क्वेश्चन नंबर पाँच को एक बार कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच को, इसको देखिए। अब ये क्वेश्चन आपको समझ आ रहा होगा कि मैंने क्यों होल्ड पर लगाया था। होल्ड हटा देते हैं हम, होल्ड हटा देते हैं, क्योंकि इसमें टोटल कंसेप्ट जो था वो वर्गमूल का कंसेप्ट था। इसमें टोटल कंसेप्ट किसका था, देखो root seven plus four root three. तो पहला ही कंसेप्ट इसमें किसका है, वर्गमूल का। तो जरा करिए, तो मैं पहले इसको सॉल्व करता हूँ इतने वाले पार्ट को, फोर रूट थ्री। आप पेपर में तो डायरेक्ट करेंगे, यहाँ थोड़ा सीखने के पर्पज से। बाहर है तो बाहर में किससे, दो से डिवाइड करूँगा, कितना दो, दो को अंदर ले जाऊँगा तो दो दूनी जाएगा चार, तो अंदर जाएगा चार गुना तीन, और मुझे कितना बनाना है चार गुना तीन का सात, तो चार और तीन जोड़ के सात बनने हैं। तो मैं इसको लिख दूंगा कितना, रूट फोर और रूट थ्री, और बीच में साइन कैसा आएगा प्लस, क्योंकि प्लस है तो प्लस। ये वैल्यू उठा के मैं एट के साथ मल्टीप्लाई में रखूंगा, क्योंकि eight root seven plus four root three है। तो ये किसके साथ, पहले इसको और सॉल्व कर लूँ, फोर का कितना टू और इसका कितना रूट थ्री, और इसके साथ कितने की मल्टीप्लाई एट की, क्योंकि आपका क्या है, आठ है बाहर। एट की मल्टीप्लाई करें तो एट की मल्टीप्लाई करेंगे तो eight two sixteen plus eight root three, समझिए, और बाहर तीन और है, ये तीन भी इसमें आके जुड़ जाएगा। तो यहाँ तक का अगर मैं सॉल्व करूँ तो ये कितना हो जाएगा, सोलह और तीन ये उन्नीस प्लस के एट रूट थ्री, और इस पर क्या आ रहा है, वर्गमूल के, देखो इस पर क्या आ रहा है, रूट। तो मैं स्टेप बाय स्टेप इन चीज़ों को करूँगा, समझ लो आप आराम से। भाई यहाँ तक की वैल्यू कितनी थी, देखो ये वैल्यू, ये वैल्यू, यहाँ तक की वैल्यू कितनी थी, ये वैल्यू थी, ये वाली, और इस वैल्यू में ये वाली वैल्यू मैंने प्लस कर दी, तो ये प्लस की तो सोलह में तीन जोड़ देंगे तो उन्नीस प्लस आठ रूट टू हो जाएगा। क्लियर है? तभी तो मैं कह रहा था कि कुछ देर लगेगी समझने में, इसको होल्ड पे लगाने का। अब उन्नीस इसका देखिए, इसको दो से भाग किया, दो से किया तो कितना बना, दो से किया तो ये कितनी बार, चार बार, और चार को अंदर ले जाऊंगा, चार चौक सोलह, सोलह गुना तीन, और इसमें मैं रूट ले रहा हूँ सोलह गुना तीन, तो सोलह गुना तीन जब मैंने किया तो सोलह और तीन को ही जोड़ लें, सोलह और तीन को जोड़ लें तो कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। ठीक है, ज़रा कलर का देख लेते हैं, कलर कुछ और आ रहा है, डुअल कलर स्टाइल। तो सोलह और तीन को जोड़ेंगे तो उन्नीस हो रहा है, तो ये रूट सोलह प्लस ये रूट तीन और बीच में प्लस है तो मैंने क्या लगा दिया, प्लस का। अब इसकी वैल्यू इसके साथ रखिए, इसकी वैल्यू किसके साथ रखें, कौन सा क्वेश्चन पहुंच गया, इसकी वैल्यू इसके साथ रखिए, रखो जरा ऐसे अंदर लेते हैं, कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। माइनस के रूट थ्री क्या आया, माइनस के रूट थ्री, और बाहर से कितना आया, प्लस रूट सोलह और प्लस के रूट तीन, और इससे ये कैंसिल आउट हो गया तो डबल रूट में आ गया, डबल रूट में कितना आ गया, सिक्सटीन आ गया डबल रूट में। तो सिक्सटीन का कितना हो गया, पहली बार में हुआ फोर, और फोर का भी करेंगे तो कितना हो गया, टू। समझे? तो क्वेश्चन को स्टेप बाय स्टेप करना है, एक भी स्टेप स्किप किया तो हो सकता है आपका आंसर गलत हो जाए। तो option number B is correct. तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन हो गया है। क्लियर है? तो चलिए आज की क्लास में इतना ही कराते हैं, फिर कराएंगे आपको नेक्स्ट क्लास में। तो चलिए नेक्स्ट क्लास तब तक के लिए मैं आपको आपसे विदा लेता हूं, और पर डे हम इतना ही क्लास आपको लगभग करेंगे। आज कुछ क्वेश्चंस कम रह गए हैं तो आगे की क्लास में हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।